JEE का एग्ज़ाम इंडिया का टफेस्ट एग्ज़ाम है, ये हाईली कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है। तो डेफिनेटली इसमें अगर हमें आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस देनी है तो हमें आउटस्टैंडिंग कुछ Preparation भी करनी पड़ेगी, हार्डवर्क भी करना पड़ेगा, स्टडी प्लान भी बनाना पड़ेगा और उसको फॉलो भी करना पड़ेगा। तो डेफिनेटली हमें कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे, तभी हम आईआईटी जैसे कॉलेज में जा पाएंगे और JEE जैसे एग्जाम में हंड्रेड परसेंटाइल स्कोर कर पाएंगे। तो कैसे हम पंद्रह सोलह घंटे एक दिन में पढ़ सकते हैं, आज हम उस बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले तो पढ़ाई करने के पहले ये दिमाग में रखना बहुत ज़रूरी है कि हमें डिस्ट्रैक्शन फ्री रहना है, क्योंकि डिस्ट्रैक्शन होता है तो आधा हमारा जो टाइम होता है वो तो फालतू में ऐसे ही वेस्ट हो जाता है। अब किस टाइप के डिस्ट्रैक्शंस होते हैं? एक तो हमारा एक्सटर्नल डिस्ट्रैक्शन होता है, दूसरा होता है इंटरनल डिस्ट्रैक्शन। एक्सटर्नल डिस्ट्रैक्शन की अगर हम बात करें तो जैसे कि फ्रेंड का फ़ोन आ गया तो हम फ्रेंड से ही बातें कर रहे हैं, मम्मी ने कुछ काम के लिए बुला लिया तो मम्मी ने तो दो मिनट का काम दिया था और हमने पंद्रह बीस मिनट लगा दिए, तो वो डिस्ट्रैक्शन हो गया। उसके बाद हम यहाँ पे इंस्टा पे रील्स देख रहे हैं, वो डिस्ट्रैक्शन हो गया। तो ऐसे कई चीज़ें होती हैं जिसमें क्या होता है हम अननेसेसरी अपना टाइम वेस्ट कर रहे होते हैं। तो जब भी आप पढ़ने बैठे तो मोबाइल को तो आप अपने से दूर रखना ही रखना है, प्लस आप फैमिली मेम्बर्स को बता के बैठिए कि मैं पढ़ाई करने बैठ रहा हूँ, प्लीज़ मुझे बिल्कुल डिस्टर्ब मत कीजिए, क्योंकि अगर आप बार-बार पढ़ने के बीच में उठेंगे, मोबाइल चेक करेंगे, नोटिफिकेशन चेक करेंगे, इंस्टा पर रील चेक करेंगे, तो वो आप सोचेंगे कि दो मिनट का काम था वो, बट कब पंद्रह मिनट का बीस मिनट का हो जाएगा और आपका टाइम वेस्ट हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो सबसे पहले तो एक्सटर्नल डिस्ट्रैक्शन जैसे कि मोबाइल फ़ोन, इंस्टा जैसे चीज़ों को आपको टाटा बाय बाय बोलना है, ठीक है। फिर पढ़ते टाइम क्या होता है कि हम पढ़ तो रहे हैं, बुक सामने खुली हुई है, बट दिमाग में कुछ और ही चल रहा है, हम किसी और ही दुनिया में हैं। हम सोच रहे हैं हमारा आईआईटी में सिलेक्शन हो चुका है और हम वहाँ पे घूम रहे होते हैं सपनों की दुनिया में, पर अभी पहले हमें अपना पेपर भी तो क्लियर करना है, उसके लिए हमें पढ़ना भी पड़ेगा, तभी हम आईआईटी कॉलेज में पहुँच पाएंगे। तो सपनों की दुनिया से बाहर आके पहले पढ़ाई कीजिए और फिर जो सपने देख रहे हैं उसको हकीकत में बदलिए, ठीक है। इंटरनल डिस्ट्रैक्शन मतलब जब आप पढ़ रहे हैं तो आप पढ़ रहे हैं तो माइंड से भी आप वहीं पे रहिए, सिर्फ फिजिकली पेपर बुक, सिर्फ फिजिकली बुक के सामने बैठने से कुछ भी नहीं होता है। आपको माइंड से मेंटली आपको बुक के साथ होना चाहिए। तो, तो इंटरनल और एक्सटर्नल डिस्ट्रैक्शन को आपको बिल्कुल अवॉइड करना है पढ़ते टाइम। फिर आपको शेड्यूल बनाना है।
शेड्यूल बना के शेड्यूल को फॉलो करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप जब अर्ली मॉर्निंग उठते हैं तो कोशिश कीजिए कि डिफ़िकल्ट टॉपिक को है अर्ली मॉर्निंग में पढ़ें, क्योंकि तब जो है हमारा माइंड बहुत फ्रेश होता है, तो हम इजीली डिफ़िकल्ट टॉपिक को पढ़ सकते हैं। और रात में जब बिल्कुल हम सोने जाने वाले होते हैं तब आप कोई इजी टॉपिक लीजिए, ठीक है। उससे क्या होता है कि रात में जब हमारी प्रोडक्टिविटी बिल्कुल कम हो चुकी होती है, हम इजी टॉपिक लेंगे तो फटाफट हम उसको पढ़ पाएंगे। तो जब आप स्टडी प्लानर बनाएंगे और उसको फॉलो करेंगे तभी आप इस एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स ला पाएंगे, अच्छे परसेंटाइल ला पाएंगे, ठीक है। तो आपको इसके अकॉर्डिंग कि भाई कौन सा टाइम है जब आप ज़्यादा अच्छे से पढ़ पाते हैं, तो आपको उस हिसाब से क्या करना है, इजी टॉपिक लेना है, डिफ़िकल्ट टॉपिक लेना है, और ऐसे आपको अपने अकॉर्डिंग प्लानिंग करनी है। फिर है नेक्स्ट, जब भी आप पढ़ते हैं तो कोई जैसे बड़ा टॉपिक है तो आप उसको चंक्स में डिवाइड कर लीजिए, मतलब सब टॉपिक्स में डिवाइड कर लीजिए, ठीक है, कि ये ये जो सब टॉपिक है ये मेरा हाफ आवर में कंप्लीट हो जाना चाहिए। सब टॉपिक्स में आप डिवाइड कर लीजिए इसको और उस हिसाब से पढ़िए। तो सब टॉपिक में डिवाइड करने से, चंक्स में जब हम डिवाइड करते हैं तो हम इजीली उस टॉपिक को कंप्लीट कर पाते हैं, ठीक है। उसके बाद कोशिश करिए कोई टेक्निक यूज़ करने की, जैसे कि पोमोडोरो टेक्निक, जहाँ पर 25 मिनट आप पढ़िए, फिर उसके बाद पाँच मिनट का ब्रेक ले लीजिए, फिर आप ये प्रोसीजर चार बार रिपीट कीजिए और उसके बाद 15 टू 20 मिनट का ब्रेक ले लीजिए। बट जब भी शॉर्ट ब्रेक लें तो वो पाँच मिनट का ही होना चाहिए और कोशिश करें उस टाइम पे इंस्टा वगैरह से बिल्कुल दूर रहें। आप कुछ रिलैक्सिंग एक्सरसाइज, मेडिटेशन ऐसा कुछ कर सकते हैं बीच में, जिससे कि आपका जो फोकस और कंसंट्रेशन है रहे आपकी स्टडीज़ पे ही रहे। फिर छोटे-छोटे गोल बनाने हैं आपको कि मुझे ये जो सब्जेक्ट का इतने चैप्टर्स कंप्लीट करने हैं, ऐसे गोल बनाने हैं। क्योंकि अगर हम बड़े गोल बना लेते हैं कि मुझे दस चैप्टर कंप्लीट करने हैं तो हम क्या होता है डर जाते हैं, यार दस चैप्टर कैसे होंगे। पर वही चीज़ अगर हम इसको दो चैप्टर्स कंप्लीट करने हैं मुझे, तो हाँ दो चैप्टर तो मैं कर सकता हूँ, एक बड़ा चैप्टर कर लूँगा, एक छोटा चैप्टर कर लूँगा, या एक बड़ा चैप्टर कर लेता हूँ, दो छोटे चैप्टर कर लेता हूँ, तो तीन चैप्टर कंप्लीट हो जाएंगे। तो ऐसे करके हम ईजिली कर लेते हैं। बट अगर हमने सोचा यार दस बारह चैप्टर मुझे कंप्लीट करना है इतने टाइम पीरियड में, पंद्रह दिन में, तो फिर हमें लगता है यार कैसे होगा ऐसा। तो छोटे-छोटे गोल्स बनाइए, तो छोटे-छोटे गोल बनाने से क्या होता है, हम आराम से उसको अचीव कर पाते हैं। डेडलाइन सेट करना है कि भाई ये जो चैप्टर्स हैं जैसे, तो ये चैप्टर जो है आज मुझे एक दिन में ये चैप्टर कंप्लीट करना है, वन डे में मुझे दो चैप्टर कंप्लीट करना है और उसको आपको अचीव करना है, ठीक है। तो ये जो है आपको ये डेडलाइन सेट करना आपके लिए बहुत कंपलसरी है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने आज एक चैप्टर उठाया मैथ्स का, पूरे दिन मैथ्स ही पढ़ रहे हैं और फिजिक्स केमिस्ट्री का कोई नामो निशान ही नहीं। तो आपको मैथ्स को भी टाइम देना है, फिजिक्स को भी टाइम देना है, केमिस्ट्री को भी टाइम देना है, तो आपको मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, तो मैं इस चैप्टर के इस टॉपिक को पढ़ूंगा, फिर फिजिक्स के इस चैप्टर के इस टॉपिक को पढ़ूंगा, ऐसे करके आपको डेडलाइन जो है सेट करनी है, तभी क्या होगा आप पढ़ पाएंगे। अदरवाइज आप चार-चार घंटे एक ही चीज़ पढ़ रहे हैं। आप कभी वीडियोस देख रहे हैं, मान लीजिए फिजिक्स आप वीडियो से पढ़ रहे हैं तो वीडियो तो दो घंटे का है बट वो आपने चार घंटे का कर दिया, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है आपको। जो आप पढ़ रहे हैं उसको लिमिटेड टाइम में ही कंप्लीट करना है, ठीक है। जब भी आप कोई टॉपिक पढ़ते हैं तो उसको जो प्रीवियसली टॉपिक आप पढ़ चुके हैं उससे कनेक्ट करके पढ़िए। मतलब ये टॉपिक वन जो पढ़ रहे हैं उसको टॉपिक टू से कनेक्ट करके पढ़िए कि भाई हाँ ये जो है कैसे एक दूसरे से रिलेटेड है, तो वो याद रहने की गुंजाइश ज़्यादा हो जाती है। अगर आप नया टॉपिक पढ़ते हैं और वो प्रीवियस टॉपिक से रिलेटेड है तो आपको वो ज़्यादा अच्छे से समझ आ जाता है। तो आप इंटर रिलेट करके पढ़ें और जब भी पढ़ें, जब भी रिवीजन करें तो सिर्फ पन्ने ना पलटें कि हाँ मैंने फिर से पढ़ लिया तो हो गया मेरा काम, ऐसा नहीं करना है आपको। आपको रिकॉल करना है। आप रिकॉल करेंगे तो आपका ब्रेन एक्टिव हो जाएगा। एक्टिव होता है तो हम इजीली क्या है उस चीज़ को लॉन्ग टर्म के लिए स्टोर कर पाते हैं अपने ब्रेन में। तो आपको एक्टिवली रिकॉल करना है उसको। रिकॉल करने से कोई भी चीज़ जो है हमारे ब्रेन में बाद में बहुत ज़्यादा टाइम के लिए स्टोर हो जाती है। रिवीजन करने से हो सकता है वो चीज़ आप भूल जाएंगे, पर रिकॉल करने से आपको याद रहेगी। फिर एक्टिव लर्निंग करनी है। एक्टिव लर्निंग करने से क्या होता है कि जैसे मान लीजिए आप लिख के पढ़ते हैं, लिख के पढ़ेंगे या बोल के पढ़ेंगे या चल के पढ़ेंगे, ये सारी जो होती है वो एक्टिव लर्निंग होती है। इससे क्या होता है, हमारा ब्रेन जो होता है ना एक्टिवली पार्टिसिपेट करता है, जिससे कि हम कोई भी टॉपिक को बहुत टाइम तक के लिए याद रख पाते हैं। और एक्टिव लर्निंग से क्या होता है, हमें नींद जैसी जो प्रॉब्लम्स होती है ना वो भी नहीं आती है। हमारा फोकस भी वहीं बना होता है, हम कॉन्सेंट्रेट करके पढ़ रहे होते हैं। बस सिर्फ पढ़ रहे होते हैं, पढ़ रहे होते हैं तो उससे क्या है हमारा कॉन्सेंट्रेशन इधर उधर भटक जाता है, हम कहीं ना कहीं हमें नींद आने लगती है। पर अगर हम बोल बोल के, चल के पढ़ेंगे या लिख के पढ़ेंगे तो ये सारी एक्टिविटीज़ में क्या होता है ना कि हमारा ब्रेन भी काफ़ी एक्टिव हो जाता है और हमें नींद भी नहीं आती, हमारा फोकस भी वहाँ होता है। तो आप ज़रूर एक्टिवली पढ़ें। फिर लाइव सेशंस को अटेंड करें, रिकॉर्डेड को अटेंड ना करें, क्योंकि लाइव सेशन में इंटरेक्शन होता है तो हम भी एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं। रिकॉर्डेड सेशन में हम लेट के पढ़ रहे हैं, बैठ के पढ़ रहे हैं, हमें कुछ मतलब जो दो घंटे का सेशन होना चाहिए था वो हमने चार घंटे का कर लिया, तो ये सारी प्रॉब्लम होती है। तो लाइव सेशंस अटेंड करने की कोशिश करें। एक्सरसाइज करें, योगा, मेडिटेशन जैसी चीज़ें करें, जिससे आपका जो ब्रेन है काफ़ी कूल एंड काम रहेगा, जो आपको फोकस और कॉन्सेंट्रेट करने में काफ़ी हेल्पफुल होगा।
उसके बाद बीच में आप थोड़ा सा पावर नैप ले सकते हैं 10 मिनट का, जिससे कि क्या होता है पावर नैप लेने से आपकी जो एनर्जी होती है वो बूस्टअप हो जाती है, तो आप और अच्छे से बैठ सकते हैं। तो बीच बीच में थोड़े ब्रेक लीजिए, पावर नैप्स लीजिए। तो आप कंटिन्यूसली क्या होता है, कंटिन्यूसली पढ़ने से हम एकदम नहीं पढ़ पाते हैं, पर अगर हम बीच में थोड़ा ब्रेक ले लेते हैं, पावर नैप ले लेते हैं, थोड़ी मेडिटेशन कर लेते हैं, तो इन सब चीज़ों से क्या होता है, हमारी जो एनर्जी होती है वो बूस्टअप हो जाती है, फिर से आराम से पढ़ सकते हैं। ठीक है, उसके बाद एनर्जी लेवल को मेंटेन करना है, अच्छा खाना है, न्यूट्रिशियस खाना है, हेल्दी खाना है और हाइड्रेटेड रहना है। ठीक है, तो ये सारी जो चीज़ें हैं, आपको अपनी हेल्थ का भी बहुत ध्यान रखना है। आप ये सारी चीज़ों को फॉलो कीजिए, आप डेफिनेटली बहुत अच्छे से पढ़ पाएंगे, लॉन्ग आवर्स तक बैठ पाएंगे अगर ये ट्रिक्स को फॉलो करेंगे आप, और JEE एग्जाम में बहुत अच्छे परसेंटेज स्कोर कर पाएंगे। ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.